Hello all, welcome to Raj Malhotra IAS Academy. आज ancient history में दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस किया जाएगा जो कल्चरल पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है। That is your Sangam age and post Mauryan sculpture art. Sangam age में ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाएगी संगम लिटरेचर को और post Mauryan sculpture art में डिस्कस किया जाएगा Gandhara, Mathura and Amaravati school of art. तो चलिए सबसे पहले sangam age के बारे में डिस्कस करते हैं। sangam age बेसिकली फेमस है जहां पे आपके पोइट्स ने तमिल लिटरेचर को डेवलप किया। sangam age में तीन इंपॉर्टेंट मीटिंग जो है वो रेलेवेंट है, first Sangam, second Sangam and third Sangam. Sangam का बेसिकली मतलब ही है academy of poets and bards, जहां पे पोइट्स जो है वो डेवलप करेंगे आपके संगम या आपके तमिल लिटरेचर को। तो तीन मीटिंग जो थी वो संगम के नाम से प्रचलित हुई, फेमस हुई, जिसके कारण जो आपके तीन इंपॉर्टेंट सदर्न किंगडम्स हैं इनको या इनका जो टाइम पीरियड है इसको हम sangam age के रूप से जानते हैं। sangam age की ड्यूरेशन आपकी थर्ड सेंचुरी बीसी से लेके थर्ड सेंचुरी एडी के बीच में है। अभी जो कुछ टाइम पहले एक्सकवेशंस हुई हैं उससे हम लोगों को ये आइडिया लग रहा है कि शायद sangam age की जो शुरुआत थी वो थर्ड सेंचुरी बीसी से नहीं, वो सिक्स्थ सेंचुरी बीसी से हुई थी। लेकिन अभी इसके लिए थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा इसकी ऑथेंटिसिटी को जानने के लिए। लेकिन अगेन एक्सकवेशंस ने इस चीज को कंफर्म किया है। अब दूसरी चीज अगर मैं बात करूं, sangam age की डेवलपमेंट तभी हुई जब जब या जिस पर्टिकुलर टाइम पे हमारा सेंट्रल और नदर्न पार्ट में या नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट पे मौर्यन एम्पायर या मौर्यन किंगडम जो था वो एस्टेब्लिश हो चुका था। इवन की जो अशोकाज की इंस्क्रिप्शंस थी उनमें भी सदर्न किंगडम के बारे में लिखा गया है और उसके साथ साथ मेगस्थनीज की राइटिंग्स में भी इन तीन किंगडम्स के बारे में मेंशन है। अगर मैं साउथ इंडिया के तीन किंगडम्स की बात करूं जो कि sangam age के अंदर आते हैं, उन तीन किंगडम्स में सबसे पहला किंगडम आपका है चोला, जो कि प्रेजेंट आंध्रा एंड तेलंगाना को रिप्रेजेंट करता है। चोलास की अगर बात की जाए, चोलास की जो राजधानी है, कैपिटल थी, वो थी आपकी पुहार और इसका जो एम्बलम हुआ करता था वो था टाइगर। उसी तरह से सेकंड किंगडम आपका है पांड्या, जो मॉडर्न आपका तमिलनाडु को रिप्रेजेंट करता है। इसकी कैपिटल हुआ करती थी मदुरई और इसका जो एम्बलम था वो था कार्प, मतलब फिश। उसके बाद तीसरा था आपका चीरा, जो कि मॉडर्न केरला को रिप्रेजेंट करता है। इसकी कैपिटल जो थी वो थी वणजी और इसका वणजी और इसका जो आपका एम्बलम हुआ करता था वो था आपका bow and arrow. Bow and arrow जो था ये इसका एरो, ये आपका चीरास का एम्बलम हुआ करता था। तो ये तीन स्पेसिफिक किंगडम से जो, जो कि आपके sangam age के नाम से ज्यादा प्रचलित या ज्यादा फेमस हुए। अब देखिए, सबसे पहले अगर संगम की बात की जाए, ये संगम वो वाला टाइम पीरियड है जिस स्पेसिफिक टाइम पे आपका तमिल लिटरेचर डेवलप हुआ। तो सबसे पहला जो आपका संगम हुआ ये हुआ आपका मदुरई में। और एक चीज ध्यान रखना, संगम लिटरेचर डेवलप हुआ under the patronage of Pandya rulers या under the patronage of Pandya kingdoms. तो पहला आपका संगम होगा मदुरई में। यहाँ पे जो चेयरमैन रहेंगे वो रहेंगे अगस्त्या। यहाँ पे जो लिटरेचर वर्क डेवलप हुआ था वो हमारे पास इस पर्टिकुलर टाइम पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन ऐसा मानते हैं काफी जगह कि अगस्त्या ने अगत्यम लिखा था। अगत्यम एक आपका तमिल ग्रामर था जो कि आपका टोलकीपियम से भी पहले का था।
दूसरा संगम जो था वो आपका हुआ कपाड़ापुरम में, जहां पे चेयरमैन थे टोलकापियार, जिन्होंने तमिल ग्रामर लिखा जो आज यूज होता है, जिसका नाम है टोलकापियम। बाकी भी लिटरेचर डेवलप हुआ लेकिन इस पर्टिकुलर टाइम पे उसकी अवेलेबिलिटी उतनी ज्यादा नहीं है या रेलेवेंस शायद उतनी ज्यादा नहीं है। तीसरा संगम आपका हुआ अगेन मदुरई में, जिसके चेयरमैन थे नकरीरार, और ये वो टाइम है जिसका डेवलप्ड लिटरेचर जो वो आज हमारे पास काफी हद तक जो है वो मौजूद है। तो ये थोड़ी सी इंट्रोडक्शन थी। आई थिंक यहाँ से आपको आइडिया लग गया है कि sangam age क्यों कहा जाता है, कहाँ पे sangam age फ्लरिश हुई, क्या sangam age मौर्यन एम्पायर की कंटेम्प्रेरी थी या नहीं थी, और किस किस तरह का लिटरेचर डेवलप हुआ, इसके बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन अगली स्लाइड्स में डिस्कस करते हैं। अब देखो यार, ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि sangam age ही फेमस है for the development of Sangam literature. अगर मैं संगम लिटरेचर को क्लासीफाई करूंगा तो संगम लिटरेचर जो वो दो तरह से क्लासीफाई हो सकता है। एक वो वाला संगम लिटरेचर जो कि फर्स्ट सेकंड थर्ड संगम में डेवलप हुआ, और एक वो वाला संगम लिटरेचर जो कि उनके बाद डेवलप हुआ। मतलब एक वो वाला संगम लिटरेचर जो कि 200 बीसी से लेके 100 बीसी के बीच में डेवलप हुआ, और दूसरा वो वाला संगम लिटरेचर जो कि 100 सीई से लेके 500 सीई के बीच में डेवलप हुआ। आई थिंक आपको इसके बारे में आइडिया होगा। जो आपका सीई है वो कॉमन एरा, मतलब जिसको हम एडी लिख सकते हैं, सीई को आप लोग जो है वो एडी लिख सकते हो, एनो डोमिनी। क्लियर? आई थिंक ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग आप लोगों के पास होगी। तो जो आपका पुराना लिटरेचर डेवलप है, जो आपका संगम के दौरान डेवलप हुआ, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि थर्ड संगम में जो है वो काफी चीजें डेवलप हुई। जैसे थर्ड संगम में जो है वो आपके, इसको हम ओल्डेस्ट सर्वाइविंग तमिल पोइट्री भी कहते हैं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पोइम्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट आपके लिटरेचर है। एक का नाम है इटू टोकोई या इटू थुकाई, दूसरा है आपका पटू पटू। अगर मैं इटू टोकाई की बात करूं तो इटू टोकाई जो है वो आपका एट एंथोलॉजीज हैं, आठ अलग अलग एंथोलॉजीज, आठ अलग अलग जो आपकी पोइम्स की कलेक्शन की बुक्स हैं। और अगर मैं पटू पटू की बात करूं, पटू पटू जो है वो आपकी टेन एंथोलॉजीज हैं, या पटू पटू के अंदर आपकी दस अलग अलग एंथोलॉजीज जो हैं वो आपकी मेंशन्ड है। तो ये वो लिटरेचर है जो पहले डेवलप हुआ, और इसको हम लोग ध्यान रखना, इसको हम कह देते हैं दैट इज योर पतिनेन मेलकनकू, पतिनेन मेलकनकू। और जो बाद में डेवलप होगा जिसमें आपका जो है वो थिरुकुरल होगा, पलामोली होगा और नलादियार होगा। ये ध्यान रखना, ये बाद में डेवलप हुए हैं 1000 बीसीई से लेके बेसी मोरल ऐसे पल्लवास के टाइम के पीरियड जो है, ये टाइम पीरियड के दौरान जो है वो आपका ये तमिल लिटरेचर डेवलप हुआ। इसको हम लोग कहते हैं पतिनेन किलकानकू। ये आपका पतिनेन किलकानकू आ गया और पतिनेन मेलकानकू आ गया। इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना। पतिनेन मेलकानकू आपका पुराना संगम लिटरेचर है, पतिनेन किलकानकू जो है वो आपका मॉडर्न, जो कि इसी पर्टिकुलर इरा में जो है वो डेवलप हुआ, जिसमें आपका थिरुकुरल, पलामोली और नलादियार नाम के जो हैं वो इंपॉर्टेंट लिटरेचर हैं, इंपॉर्टेंट कलेक्शन ऑफ पोइम्स हैं। यहां पे बस एक चीज ध्यान रखना, जो आपका थिरुकुरल है, थिरुकुरल जो है इसको फिफ्थ वेदा के नाम से भी जाना जाता है, या इसको बाइबल ऑफ तमिल लैंड भी बोला जाता है। जो आपका थिरुकुरल था इसको ऑथर या इसको लिखा गया था थिरुवल्लुवर के द्वारा, थिरुवल्लुवर के द्वारा जो है वो थिरुकुल को लिखा गया। अब देखो यार, थोड़ा सा आपको बड़ा अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन एंशिएंट के लिए जो है वो आपको जितना मेमोराइज कर सकते हो उतना मेमोराइज करना पड़ेगा। समझ आएगा नहीं? यहाँ पे दो तरह के लिटरेचर, पुराना और नया। डन। उसके साथ अगर मैं बात करूं स्पेशली पतिनन मेलका नकू की, मतलब पुराने लिटरेचर की, तो उसमें दो सबसे ज्यादा फीलिंग्स हुआ करती थी, दो भावनाएं, दो इंटरप्रिटेशन, दो कंटेक्स्ट हुआ करते थे। एक कंटेक्स्ट होता था अहम और दूसरा कंटेक्स्ट होता था पूरम। बस एक चीज ध्यान रखना, अहम जो था वो अंदर की बात करता था, इंसान के ह्यूमन एस्पेक्ट की बात करता था, प्यार की बात करता था, सेक्सुअल रिलेशंस की बात करता था। और जो पूरम था वो बाहर की बात करता था, वो ह्यूमन एक्सपीरियंसेस की बात करता था, उसकी सोशल इंटरेक्शन की बात करता था, उसके एथिक्स की बात करता था, उसकी हीरोइक एबिलिटी की बात करता था, तो शायद जो वॉरफेयर में दिखाता था लड़ते हुए। तो एक आपकी इनर सेल्फ आ गई, दैट इज योर अहम। एक जब दूसरों के, के साथ आप कैसे बिहेव कर रहे हो, कैसे लड़ाई लड़ रहे हो, किस तरह का जो है वो फिलेंथ्रोपी कर रहे हो, दैट इज योर पूरम। तो हर एक लिटरेचर में दो भाव, दो कंटेक्स्ट को समझाया गया है, अहम एंड पूरम को। क्लियर? उसके साथ जो है वो पोस्ट संगम में फाइव एपिक्स भी डेवलप हुए sangam age के, जो कि बाद में डेवलप हुए, मतलब जिसको हम पतिनन किलकानुकु के साथ जो है वो लिंक कर सकते हैं, लेकिन पतिनन किलकानुकु में मोर और लेस जो है वो आपकी कलेक्शन ऑफ पोइम्स है। जो पांच एपिक्स आपके डेवलप हुए, इनमें से दो तो आप लोगों ने ध्यान रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट है, that is your Silappatikaram and Manimekalai. और उसके अलावा तीन है, जीवाका चिंतमणि, बलापति और कुंदाला केशी। तो पांच अलग-अलग आपके एपिक्स जो हैं वो स्पेसिफिक टाइम के ऊपर जो हैं वो आपके डेवलप हुए। अगर मैं सिलापादिकरम की बात करूं तो ये लिखा गया था आपका इलेंगो एडिगल के द्वारा। ये बेसिकली सिलापादिकरम जो है वो तीन करेक्टर्स की कहानी है। इनमें तीन करेक्टर हैं। फर्स्ट माधवी, पहले करेक्टर का नाम है माधवी, दूसरे का नाम है कन्नगी और तीसरे का नाम है कोवलन। तो स्टोरी यहाँ पे ये सिंपल सी है कि कन्नगी और कोवलन की शादी हुई होती है, दोनों बहुत अमीर परिवार के लोग होते हैं, नोबल्स होता है बेसिकली आपका कोवलन, और जो माधवी होती है वो डांसर होती है। तो कोवलन जो है उसको माधवी के साथ प्यार हो जाता है, तो ये लव ट्रायंगल की तरह जो है वो पूरी स्टोरी चलती है। जो मणि मेघलाई थी वो लिखी गई आपकी सतनार के द्वारा। मणि मेघलाई जो थी वो लिखी गई सतनार के द्वारा। और मणि मेघलाई बेसिकली स्टोरी थी जो आपकी कोवलन और माधवी की बेटी हुई थी। जब कोवलन अपनी घरवाली को छोड़ के माधवी के साथ रह रहा था तो उसकी एक बेटी हुई थी जिसका नाम था मणि मेकलाई, जो बाद में मॉन्क बन गई थी। तो उसी स्टोरी के ऊपर जो है वो आपका ये एपिक लिखा गया है। क्लियर? अब देखिए यार, इतने डिटेल में तो शायद नहीं पूछेंगे, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा थोड़ा इनके बारे में आइडिया होना चाहिए। तो क्या समझे आप लोग, अलग अलग तरह के लिटरेचर डेवलप हुए। दो तरह के लिटरेचर हैं, एक पुराना लिटरेचर, एक नया लिटरेचर। पुराने लिटरेचर को हम लोग क्या कह देते हैं, दैट इज योर पतिनेन मेलकानकू। नए लिटरेचर को कह देते हैं पतिनेन किलकानकू।
इनमें दो तरह की भाव होते हैं, अहम और पूरम। अहम अंदर का भाव, पूरम आउटर फीलिंग या आउटर एक्सपीरियंस। उसके साथ साथ पांच एपिक भी, पांच एपिक भी जो है वो आपके डेवलप हुए, जिनमें दो सबसे इंपॉर्टेंट है, that is your Silappatikaram and Manimekalai. Clear? तो ये था आपका संगम लिटरेचर, इसको याद कर लेना, चार पांच बार मेमोराइज करना। हो सकता है लिटरेचर के ऊपर स्पेसिफिकली क्वेश्चन पूछ ले कि बताइए जरा कौन सा लिटरेचर जो है वो संगम के साथ रिलेटेड है, या ये बताइए जरा सिलाप्पाथिकरम किसने लिखा, या ये बताइए जरा इटू कोटाई जो है वो आ, पति नैन मेलकानकू है या पति नैन किलकानकू है। तो इस थोड़ा थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो है आप लोगों के पास होनी चाहिए। अब देखिए, अगर मैं sangam age की स्पेसिफिकली बात करूंगा तो sangam age की पॉलिटी, सोसाइटी, रिलीजन और इकोनॉमी को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। शायद मेन प्री में इतना ज़्यादा रेलेवेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हमें शब्दों के भावार्थ, शब्दों के मतलब मीनिंग जो है वो हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत बार पूछा जा सकता है। अगर मैं पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की बात करूंगा sangam age में, तो आपका यहाँ पे हेरिडिटरी मोनार्की हुआ करती थी और यहाँ पे आपके जो पूरे ऑफिशियल्स थे उनको अलग अलग तरीके से कैटेगराइज किया जाता है। सबसे पहले थे आपके अमायचार। अमायचार का मतलब होता था मिनिस्टर्स। उसके बाद थे अंथनार, अंथनार थे प्रीस्ट क्लास, ब्राह्मण्स। उसके बाद थे आपका सेनापति, सेनापति थे मिलिट्री कमांडर्स। उसके बाद आपके थे थुथर, थुथर वॉज थुथर वर एनवायर्स। और उसके बाद आ गया आपका ओरर, ओरर जो था वो थे आपके स्पाइज, ठीक है, जासूस। तो फिर से देखिए, अमायचार, अंथनार, सेनापति, थुथर, ओरर। ओरर जो थे वो आपके स्पाइज थे, थुथर जो थे एनवायर्स थे, सेनापति जो थे वो आपके military commander, Anthanar priest and जो आपका अमायचार आ गया that is that were your ministers. Clear? उसके बाद अगर हम सोसाइटी की बात करेंगे तो सोसाइटी पूरे की पूरी जो थी वो चार अलग अलग कास्ट में डिवाइडेड थी। ये बेसिकली सोसाइटी के बारे में जो टोलकी पीएम या आपका जो टोलकी पीएम है, जो आपका ग्रामर है, तमिल ग्रामर के नाम से जिसको जाना जाता है, उसमें चार अलग अलग कास्ट के बारे में मेंशन किया गया। पहली कास्ट है आपकी अरासर, दूसरी कास्ट आपकी थी अंथानर, तीसरी थी वाणीगर और फोर्थ आपकी क्लास क्लास हुआ करती थी दैट वाज योर वेलालार। तो जो अरासर थे वो आपकी रूलिंग क्लास थी, अंथनर जो थे वो आपके ब्राह्मण्स थे, वाणीगर वो लोग थे जो आपके ट्रेड एंड कॉमर्स में इन्वॉल्व रहते थे, और वेलालर जो थे ये आपकी एग्रीकल्चरलिस्ट हुआ करते थे। इसके अलावा भी आपकी लोकल ट्राइब्स के बारे में मेंशन किया गया है, जो कि आज भी आप लोगों को जो है वो साउथ के अंदर पुरानी ट्राइब्स देखने को मिलती हैं, जो शायद सबसे पहले या oldest inhabitants of our country हैं। क्लियर? जैसे आपके कोल्स हैं, सॉरी कोल्स नहीं आएंगे वहां पे, जो केदार्स आ जाएंगे कोची के, जो कि आपकी पुरानी है, या आपकी पालनी पालनी हिल्स या आपकी नीलगिरी हिल्स के ऊपर जो ट्राइब्स रहती है उनके बारे में भी मेंशन किया गया है। लेकिन मेन चार स्पेसिफिक कास्ट के बारे में टोलकापियम में लिखा गया है। उसके साथ जो पूरे के पूरी लैंड थी आपकी, उसको भी चार हिस्सों में डिवाइड किया गया था। वैसे इकोनॉमिक में आ जाएगा, पर चलो हमें तो मतलब देखने हैं।
हिली ट्रैक्स को कहा जाता था कुरिंजी। जो पेस्टोरल लैंड थी जहाँ पे आपके जो एनिमल्स वगैरह थे वो चारा चरा करते थे उसको कहा जाता था मुलाई। जो एग्रीकल्चर किया जाता था उसको कहा जाता था मारुदम। जो कोस्टल एरिया से उसको कहा जाता था नेदल। जो डेजर्ट थे उसको कहा जाता था पलाई। अब देखो यार, इन शब्दों को ध्यान रखना, ये यही इसी तरह का सवाल जो है वो आपके एग्जाम में आता है और ये थोड़े मुश्किल क्वेश्चन माने जाते हैं। मतलब आपको पता होना चाहिए कि कुरंजी का मतलब क्या है, मरुदम का मतलब क्या है, नेदल का मतलब क्या है, पलाई का मतलब क्या है। तो ये बेसिकली आपकी कैटेगराइजेशन ऑफ लैंड है on the basis of their specific geographical features. Clear? तो आपको कुरंजी, मुलाई, मरुदम, नेदल, पलाई इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। उसके बाद अगर धर्म की बात की जाए तो मोर और लेस जो आपका sangam age है, this particular age was influenced by Hinduism. और इसमें जो पूजा की जाती थी वो मयोन की की जाती थी, that is that is your Vishnu. Vendan की की जाती थी, that is your Indran. Varunan की की जाती थी, दैट इज योर वायु। और ध्यान रखिए जो वरुणन है या आपका जो वेंदन है, मयोन है, ये सारे के सारे आपके हिंदू गॉड हैं। और स्पेशली जैसे इंद्र है, वायु है, ये वो गॉड्स हैं जो वैदिक आपका प्री वैदिक पीरियड था वहां पे पूजे जाते थे, बाद में गॉड्स आपके चेंज हो गए थे। इसके बारे में भी हमने डिटेल में डिस्कस किया था। आसान भाषा में ध्यान रखिए, जो sangam age थी it was dominated by Hinduism. उसके साथ जो था वो हीरो हीरो स्टोन या नाडुकल को भी वर्शिप किया जाता था, वो वॉरियर जो कि आपके वॉर में पार्टिसिपेट करते थे। तो हीरो स्टोन जो है या नाडुकल जिसको कहा जाता था, ये भी पूजा जाता था आपका sangam age के अंदर। और उसके साथ साथ वुमेन पोइट्स को भी या वुमेन की जो कंडीशन थी वो भी बेटर थी, नो डाउट उस स्पेसिफिक टाइम के ऊपर पोलिगमी मौजूद थी, स्पेशली हायर क्लासेस में। और उसके साथ साथ जो है वो सती प्रथा को भी हम लोग कंसीडर करते हैं कि शायद सती प्रथा भी उस टाइम पर हुआ करती थी। लेकिन साथ में वुमेन जब आपका संगम हो रहा था तो वहां पे वुमेन पोइट्स की भी पार्टिसिपेशन थी। तो वुमेन की कंडीशन दोनों थी, वुमेन की कंडीशन अच्छी भी थी, वुमेन की कंडीशन जो थी वो वर्स्ट भी थी। उसके साथ अगर मैं एग्रीकल्चर की बात करूंगा तो अगेन राइस, रागी और शुगर के इंपॉर्टेंट क्रॉप्स थी वहां की। और उसके साथ साथ जो थे वो आपका जो संगम जो आपके किंगडम्स हुआ करते थे, इनके ग्रीक्स और रोमन किंगडम्स के साथ भी ट्रेड रिलेशंस हैं, क्योंकि हम लोगों को जो है वो काफ़ी ग्रीक कॉइन्स जो है वो संगम जो किंगडम्स हैं या आपके सदर्न किंगडम्स हैं वहां पे देखने को मिले हैं। तो थोड़ा सा बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी रिगार्डिंग दी sangam age. बाकी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपको जो पीपीटी है उसमें मिल जाएगी, आपका जो डिस्क्रिप्शन के अंदर शेयर की जाएगी, आप वहां से उसको एक बार उठाइए, रिवाइज करिए और मल्टीपल टाइम देखिए कि अगर, क्योंकि लिटरेचर एंड ये जो स्पेसिफिक शब्द हैं यहाँ से प्री में सवाल आने की संभावना ज़्यादा है। डन। तो ये आपके थे इंपॉर्टेंट सारे के सारे sangam age के बारे में। अब नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर आते हैं, that is your post Mauryan sculpture art. तो अगर हम पोस्ट मौर्यन की बात करेंगे तो देखिए साउथ इंडिया की तो बात आ गई हम लोगों को समझ की जब आपका मौर्यन किंगडम था तब वहां पे सदर्न साइड पे भी आपके किंगडम्स हुआ करते थे। लेकिन धीरे धीरे जब आपका जो मौर्यन एम्पायर धीरे धीरे जब डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो गया तो पूरे का पूरा जो नदर्न इंडिया है वो अलग अलग किंगडम्स में डिवाइड हो गया। अब देखो जो आपका आंध्रा प्रदेश वाला एरिया है वहां पे आ जाएंगे तुम्हारे सातवाहनास, ये सब पोस्ट मौर्यन पीरियड की बात है। जो आपका आंध्रा वाला एरिया आ जाएगा वहां पे आपके आ जाएंगे सातवाहनास। नीचे आपके थे आ, कौन से, जो आपकी sangam age थी, क्योंकि मौर्यंस खत्म होंगे, मौर्यंस खत्म होंगे, अब वो अलग अलग किंगडम्स में डिवाइड होंगे। तो सेंटर में आपके क्या आ जाएंगे, सातवाहनास आ जाएंगे। उसके साथ जो गुजरात और राजस्थान वाला हिस्सा है वहां पे वेस्टर्न सतराप्स आ जाएंगे, या जिसको हम शाकास कहेंगे। उसके साथ जो है अब देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट किंगडम है जो आपका अफगानिस्तान से लेके जो है वो आपका ईस्टर्न इंडिया तक फैला हुआ है, जिसको कहा जाएगा कुशन एम्पायर। यहां पे एक बात रखना, कुशन जो थे वो थोड़े बाद में आए, कुशन से पहले यहां पे हुआ करते थे इंडो ग्रीक्स। मतलब ऐसा रखिए आप लोग कि जब आपका मौर्यन किंगडम खत्म हुआ उसके बाद धीरे धीरे इंडो ग्रीक्स ने पूरे के पूरे जहां पे कुशन आपको दिख रहे हैं यहाँ पे या इस पर्टिकुलर टेरिटरी को कैप्चर किया। फिर उसके बाद आए कुशन, और कुशन ने जो है वो आपके इंडो ग्रीक्स को हटाया यहाँ से और अपना एम्पायर जो है वो एस्टेब्लिश किया। तो बस यहाँ पे दो तीन चीजें समझिए, ज्यादा यहाँ पे दिमाग नहीं, टेंशन नहीं लेनी है। यहाँ पे दो तीन चीजें देखिए, यहाँ पे दो तीन चीजें हैं कि कुशन एम्पायर कहाँ पे है। कुशन एम्पायर जो है वो हमें अफगानिस्तान वाले एरिया में भी देखने को मिल रहा है, कुशन एम्पायर जो है वो हमें नदर्न साइड पे भी देखने को मिल रहा है। अब देखिए यार, कुशन एम्पायर जो है वो भारत में दो तरह के स्कल्पचर्स को डेवलप करेगा। यहां पे जो आपका अफगानिस्तान पाकिस्तान वाला एरिया रहेगा, यहां पे जो आपके sculpture art डेवलप होगी that was your Gandhara art, और जो आपका यूपी वाला एरिया रहेगा यहां पे जो आपकी आर्ट डेवलप होगी that was your Mathura art. तो कुशन जो है they were responsible for the development of two types of sculpture art in India. First is your Gandhara and second is your Mathura. और ये देखिए यहां पे जो आपको सातवाहनास दिख रहे हैं, यहां पे third type of sculpture art जो है वो डेवलप होगी, that is your Amaravati school of art. तो तीन तरह की आर्ट डेवलप्ड है, तो इन्हीं के बारे में जो है वो आज का लेक्चर जो है वो हमारा चलेगा। तो चलिए, I think यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आइडिया लगा होगा आप लोगों को। देखिए यार, क्वेश्चन जो है कुछ नहीं करेंगे। अभी तक क्या था कि जो हमारा बुद्धिज्म था वहां पे मूर्ति पूजा, आइडल वर्शिप जो है वो नहीं आएगी। अब क्योंकि वो आइडल वर्शिप नहीं है, लेकिन जब कुशनाज आएंगे या इंडो ग्रीक्स आएंगे तो वो यहाँ पे जो है वो आपके जो sculpture art है उसको इंड्यूस करेंगे, उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, और वहां पे बुद्धा की जो मूर्तियां हैं वो ह्यूमन फॉर्म में बननी शुरू हो जाएंगी। तो ग्रीक्स की इन्फ्लुएंस जो है वो बहुत ज्यादा है, और उसके बाद हिंदुइज्म जो है वो इसी आर्ट को अपनाएगा और हमारे यहाँ पे भी जो अलग अलग गॉड्स हैं उनकी मूर्तियां बननी शुरू हो जाएंगी। तो हमारे यहाँ पे सबसे पहले जो ह्यूमन डिपिक्शन है गॉड की वो आपकी कुशनाज ने या इंडो ग्रीक्स ने करनी शुरू की थी। ज्यादा क्रेडिट जो है वो कुशनाज को देते हैं, क्योंकि कुशनाज ने एक फुल फ्लैश जो है वो आपका जो आपका sculpture art है उसको हमारे देश के अंदर डेवलप किया।
अब देखिए तीन तरह के स्कूल थोड़ा थोड़ा मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अगर हम गांधारा की बात करें तो गांधारा वो आर्ट है जहां पे आप लोगों को जो है वो हेलेनिस्टिक और ग्रीक आर्ट जो है उसकी इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगी। मोर और लेस गांधारा के ऊपर हमें सदर्न किंग, हमें जो है वो रोमन्स की इन्फ्लुएंस देखने को मिलती है, ग्रीक्स की इन्फ्लुएंस देखने को मिलती है, इवन की कुछ सेंट्रल एशियन इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलती है। लेकिन अगर मथुरा की बात की जाए तो मथुरा कंप्लीटली इंडिजीनियसली डेवलप्ड हमारी आर्ट है जो कि नॉर्थ इंडिया में डेवलप हुई। अब एक बात देखिए, मथुरा में याद करा लास्ट लेक्चर में जब हम लोगों ने मौर्यन किंगडम के बारे में देखा देखा था तो हमने देखा था कि मौर्यन किंगडम में यक्ष और यक्षिणी की मूर्तियां बनी थी। तो मथुरा में यक्ष और यक्षिणी को ही पहले बनाया जाएगा और ज्यादा डेवलप किया जाएगा। तो यहाँ पे जो आर्ट या इनिशियल स्टेजेस के ऊपर जो आइडिया लिया जाएगा वो इंडिजीनियस होगा, यहाँ पे बहुत ज्यादा फॉरेन इन्फ्लुएंस आपको देखने को नहीं मिलेगी। और अमरावती क्योंकि ये साउथ में ही है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पे वैसे ही एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस नहीं होगी और सातवाहनास वैसे ही इंटरनल किंगडम्स रहेंगे, तो ये भी आपका इंडिजीनियस इन नेचर है। तो गांधारा, मथुरा, अमरावती तीनों में डिफरेंस क्या है? गांधारा के ऊपर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस है, मथुरा और अमरावती जो है वो आपका अपना इंडिजीनियसली डेवलप्ड स्कूल है। उसके बाद अगर गांधारा की बात की जाएगी तो यहाँ पे ग्रे सैंडस्टोन यूज होगा, मथुरा में रेड सफेद लाल रंग का पत्थर यूज होगा। अभी थोड़ी देर में हम लोग जो है वो इमेज अलग अलग फोटोज भी मैं आपको दिखाता हूँ, वहां पे आपको आइडिया लग जाएगा। और अमरावती जो है वो वहां पे व्हाइट मार्बल को यूज किया जाएगा। गांधारा स्कूल क्योंकि जो आपका कनिष्का था सबसे इंपॉर्टेंट कुशनास का रूलर, कुशन्स का रूलर, वो आप उसने बुद्धिज्म को एम्ब्रेस कर लिया था, तो गांधारा में जो ज्यादा डेवलपमेंट होगी वो बुद्धिज्म की होगी। मथुरा क्योंकि वहां या मथुरा एक ऐसा सेंटर है जहां पे हिंदुइज्म, जैनिज्म, बुद्धिज्म हर, क्योंकि उत्तर प्रदेश है यहाँ पे मोर और लेस आपको हर एक रिलीजन की रिफ्लेक्शन उस स्पेसिफिक टाइम पे भी देखने को मिलती थी, क्योंकि सब धर्म जो थे वो मोर और लेस वहीं पे ही कॉन्सेंट्रेटेड थे। तो मथुरा की अगर बात की जाए तो बुद्धिज्म, जैनिज्म, हिंदू इमेजेस जो है वो मथुरा स्कूल में आपको देखने को मिलेगी। अमरावती में आपको मेनली बुद्धिज्म थीम्स ही देखने को मिलती है। अगर गांधारा की पैटर्न्स की बात की जाए तो अभी हमने डिस्कस किया, कुशनाज ने गांधारा स्कूल को डेवलप किया, मथुरा को भी कुछ कुशनाज ने डेवलप किया, लेकिन जो अमरावती थी उसको किसने डेवलप किया? आपके शातवाहनाज ने डेवलप किया। ये स्पेसिफिक आपके रीजन्स के बारे में है, ये हम लोग लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए गांधारा आर्ट के अंदर जो है, गांधारा आर्ट के अंदर जो है वो जब महात्मा बुद्धा की मूर्ति जो है वो उसको बनाया जाएगा तो वहां पे महात्मा बुद्धा के बड़े बड़े बाल होंगे, उनकी बियर्ड होगी, उनकी मूछें होंगी, क्लियर है। और महात्मा बुद्धा की जो मूर्तियां हैं वो दोनों सिचुएशंस में होगी, बैठे हुए मतलब seated and standing images are found, और उसके साथ साथ जो आईज होंगी वो हाफ क्लोज्ड आईज होंगी और जो कान होंगे उनका साइज बड़ा होगा। अब ये ध्यान रखना, यहां से थोड़ा थोड़ा हमें डिफरेंस पता लगता है। जो आपका गांधारा आर्ट है वहां पे महात्मा बुद्धा बैठे हुए पोजीशन में भी है, स्टैंडिंग पोजीशन में भी है, और उनकी जो आईज है वो हाफ क्लोज्ड है और साथ में जो उनके कान का साइज है वो बहुत बड़ा है। लेकिन जब मथुरा की बात की जाएगी तो मथुरा में जो बियर्ड या मस्टैश है या मूछे हैं वो आपकी महात्मा जो आपके महात्मा बुद्धा है उनके बारे में नहीं मेंशन किया जाएगा। और उसके साथ साथ मैक्सिमम जो मथुरा स्कूल की इमेजेस हैं, जहां उन इमेजेस में जो गॉड है वो आपके सीटेड पोजीशन में है, बैठे हुए पोजीशन में है, और आईज जो है वो मथुरा में ओपन है, खुली हुई है प्रॉपरली, और ईयर्स जो कान है उनका साइज छोटा है। लेकिन गांधारा में जो कान और आंख थी उनका तो डिफरेंट था, वो आप लोगों को देखने को मिलता था। और जो अमरावती स्कूल रहेगा, अमरावती स्कूल में जो जाटकाज है, जो आपकी बर्थ स्टोरीज ऑफ बुद्धिज्म है, उनको रिप्रेजेंट किया जाता था different different sculpture art of या डिफरेंट डिफरेंट sculpture art में। और मथुरा की अगर मैं बात करूं, क्योंकि यहाँ पे हिंदुज्म भी है, तो यहाँ पे शिवा देखने को मिलेंगे, विष्णु की मूर्तियां आपको देखने को मिलेगी, कार्तिक देखने को मिलेंगे, महावीर जैन की मूर्ति देखने को मिलेगी। तो अलग अलग स्कल्पचर जो है वो आपके मथुरा में डेवलप हुए हैं, ठीक है। तो तीन तरह के स्कल्पचर्स आर्ट है, गांधारा, मथुरा और अमरावती। अब थोड़ा सा और डिटेल में देख लेते हैं स्पेशली गांधारा को। अब देखिए अगर हम गांधारा की बात करेंगे तो गांधारा में जो महात्मा बुद्धा हैं उनके अगर देखिए यहाँ पे देखिए this is your cranial bump आ गया, और देखिए माथे के बीच में जो है वो आप एक छोटा सा डॉट आ गया। तो ये जो माथे के बीच का छोटा सा डॉट है इसको हम कह देते हैं दैट इज योर उर्ना। उर्ना जो है वो आपका इनर विजन को रिप्रेजेंट करता है। और जो आपका ये ऊपर क्रेनियल बम्प आ गया सर के ऊपर, इसको हम कहते हैं उष्णिषा। उष्णिषा जो है ये आपका सुपीरियर विजडम को रिप्रेजेंट करता है। तो ये दो चीजें आपको पता होनी चाहिए। वैसे तीन स्पेसिफिक फीचर्स थे आपके गांधारा के, एक था उर्ना जो ये बीच वाला आ गया, उष्णिषा जो आपका क्रेनियल बम्प आ गया, और तीसरा आपका था इलोंगेटेड ईयर। ये देखिए कान देखोगे तो आपके जो महात्मा बुद्धा के जितने भी स्कल्पचर वहां पे ईयर का साइज बहुत बड़ा था। ये हर चीज हम गांधारा आर्ट की बात कर रहे हैं यहाँ पे। अब देखिए ये सबसे पुराना एग्जाम्पल आपका है बमियान बुद्धा, जो कि गंधारा आर्ट में हमें इस पर्टिकुलर टाइम पे जो है वो अफगानिस्तान वाले एरिया में देखने को मिलता है, बमियान में, जिसका नाम है बमियान, बी ए, बमियान बुद्धा। आज या इस पर्टिकुलर टाइम पे जो आपका तालिबान था उसने इस पर्टिकुलर स्कल्पचर को डिस्ट्रॉय कर दिया हुआ है। देखिए आपको यहाँ पे भी गोलियों के निशान जो वो देखने को मिलेंगे, बाद में बम लगा के इसको उड़ा दिया गया था। बमियान बुद्धा सबसे पुराना और सबसे अच्छी आर्ट मानी जाती है गांधारा की। देखिए ग्रेट सैंडस्टोन यहाँ पे यूज होगा। देखिए अब देखो अभी जो मैं आपको बात बता रहा हूं या ये वो है जहां पे आपके अलग अलग मुद्राज में जो आपके महात्मा बुद्धा हैं उनको रिप्रेजेंट किया गया है। तो बुद्धा को जो अलग अलग मुद्राज में रिप्रेजेंट किया गया है। अब ये इमेजेस जो हैं वो आपकी गांधारा की हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती हैं, ये सिर्फ आपको मुद्राज को समझाने के लिए है, क्योंकि एक दो बार एग्जाम में मुद्राज के बारे में सवाल पूछा जा चुका है। तो देखो ये सबसे पहले आपकी आ जाएगी ध्यान मुद्रा। ध्यान मुद्रा का मतलब है कि आपकी मेडिटेशन। अब देखो ये इमेज ज्यादा बेटर लग रही है ना, यहाँ पे ज्यादा क्लियर हो रहा है। देखिए उष्णिषा, उर्णा, elongated ear, seated position, clear. और यहाँ पे कौन सी मुद्रा है? ध्यान मुद्रा। ध्यान मुद्रा का मतलब है मेडिटेशन। उसके बाद देखिए नेक्स्ट आ जाएगा दैट इज योर धर्म चक्र। धर्म चक्र का मतलब है जब अब देखिए दोनों हाथ जो हैं वो आपस में है। धर्म चक्र का सिंपल सा मतलब यहाँ पे है, धर्म चक्र मतलब यहाँ पे जब प्रीचिंग मुद्रा, जब महावीर जो आपके बुद्धा थे वो लोगों को प्रीच कर रहे थे तो बता रहे थे, तो इस स्पेसिफिक मुद्रा में बैठे हुए थे। उसके बाद अभय मुद्रा आ गई। अभय मुद्रा देखिए, अभय मुद्रा का मतलब है डोंट फियर, जो फॉलोअर है उनको डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। उसके बाद आपकी आ जाएगी भूमि स्पर्शा। भूमि स्पर्शा का मतलब ये वो वाली मुद्रा है, देखिए यहाँ पे अर्थ को जो है वो टच किया जा रहा है, यहाँ पे calling the earth to witness the truth, क्योंकि जब महावीर जो आपके महात्मा बुद्धा थे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, एनलाइटमेंट हुई, तो उस स्पेसिफिक टाइम पे उसका जो गवाही थी, उसका जो विटनेस था वो अर्थ ने दिया, तो उसको कहा जाता है भूमि स्पर्शा, जहां पे अर्थ को टच किया जाता है ताकि अर्थ गवाही दे, अर्थ एक विटनेस हो टू रिवील द ट्रुथ कि इनको मेडिटेशन या इनको जो एनलाइटमेंट है वो प्राप्त हो चुकी है या मोक्ष की प्राप्ति हो गई है। दैट इज योर भूमि स्पर्शा। ये यूपीएससी में पूछा जा चुका है। उसके बाद आ जाएगा आपका वारदा। वारदा का मतलब हो गया this particular mudra basically symbolise charity, compassion, clear. और देखिए ये आपका आ जाएगा मुद्रास खत्म, ये आ गया आपका मथुरा स्कूल। तो मथुरा स्कूल में मैंने आपको बताया था कि रेड सैंडस्टोन जब वो यूज हो रहा है, देखिए यहाँ पे जो रेड सैंडस्टोन जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। और लास्ट आ गया आपका अमरावती, एक एक इमेज है, बाकी डिस्क्रिप्शन हम लोगों ने देख ली है। यहाँ पे आपको व्हाइट मार्बल जो है वो यूज होगा, व्हाइट मार्बल को जो है वो अमरावती स्कूल में यूज किया जाएगा, क्लियर। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट फीचर्स मथुरा, गांधारा, अमरावती और उसके साथ साथ आपके संगम लिटरेचर के। तो इसी के साथ आज का लेक्चर जो है उसको हम लोग ख़त्म कर रहे हैं। नेक्स्ट लेक्चर में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।